जो तुमने करके दिखलाया, नहीं है आसान काम। तुमने सारे जग में किया भारत का रोशन नाम।
जी हाँ, अपना ताज खुद खरीदने की हैसियत बनाना, ताकि इज्जत के लिए किसी का मोहताज ना होना पड़े। और इस बात को सार्थक करती है हमारी आज की नारी शक्ति डॉक्टर कमर रहमान। इनसे बात करेंगे हम जरूर।
नारी हो तुम अरे न रह सके पास तुम्हारे। धैर्य दया ममता बल है विश्वास तुम्हारे।
वैसे दोस्तों, आपको बता दें कि हमारा ये कार्यक्रम नारी शक्ति श्रृंखला है सतत विकास लक्ष्य यानी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स का। इस श्रृंखला के अंतर्गत जो विषय हैं वे सभी एक टूल किट का हिस्सा है, जिनका निर्माण यूनेस्को और यूनिसेफ के सहयोग से किया गया है। इस टूल किट में सत्रह विभिन्न विषय हैं और दोस्तों, हमारा ये कार्यक्रम शक्ति लक्ष्य संख्या पांच यानी जेंडर इक्वालिटी, लैंगिक समानता पर आधारित है। और इस कार्यक्रम के जरिए हमारा एक छोटा सा प्रयास है, वो है achieve gender equality and empower all women and girls. जी हाँ, लैंगिक समानता समाज में स्थापित करना और सभी बच्चियों एवं महिलाओं को उनका हक दिलाना, उनको सशक्त बनाना है। तो आज हम जिनसे बात करने जा रहे हैं वो बहुत खास है। जी हाँ, she is a woman of substance, she is Dr Qamar Rehman.
C M S 90.4 megahertz के श्रोताओं, जैसा कि हमने आपसे प्रॉमिस किया था कि इस महिला सशक्तिकरण वाला जो हमारा ये प्रोग्राम है, इस प्रोग्राम में हम आपको उन सभी महिलाओं से मिलवाएँ जिन लोगों ने जिंदगी में कुछ हट के किया है और अपने लिए तो किया ही किया है, साथ-साथ अपने साथ कई सारी और महिलाओं को भी जोड़ा है। तो इसी श्रृंखला में हमारे साथ आज हैं एक साइंटिस्ट। जी हाँ, एक महिला साइंटिस्ट जिनका दुनिया में काफी नाम है और महिला साइंटिस्ट के रूप में वो काफी जानी मानी हैं। इनका नाम है डॉक्टर कमर रहमान। इन्होंने अपनी जिंदगी की शुरुआत करी थी 1960 में। तो 1960 से तो आप खुद सोच सकते हैं कि उस जमाने की महिला जिन्होंने अपनी वर्किंग जिंदगी की शुरुआत, वर्किंग जिंदगी या अपने इंडिपेंडेंट जिंदगी की शुरुआत करी, तो वो एक बड़ी इंटरेस्टिंग सी जिंदगी रही है। आइए चलिए सुनते हैं उन्हीं की जुबानी।
Dr.Qamar Rehman.
शुक्रिया बहुत बहुत, मुझे बहुत अच्छा लगा। मुझे बहुत अच्छा लगता है जब कोई भी विमेन एम्पावरमेंट की बात करता है, क्योंकि औरत जो है उसी से समाज बनता है, उसी से कंट्री की प्रोग्रेस होती है। अगर औरत आगे नहीं बढ़ी तो वो मुल्क आगे नहीं बढ़ सकता है। एक बार मुझे याद है इंदिरा गांधी ने कहा था कि अगर आप किसी कंट्री में ये मालूम करना चाहती हैं कि वहाँ प्रोग्रेस किस हद तक है, तो आप देखिए वहाँ औरत की क्या सिचुएशन है, औरत की क्या पोजीशन है। तो जैसा कि अभी इन्होंने कहा, हमने अपनी जिंदगी शुरू की थी एक ऐसे खानदान से जहाँ बहुत जबरदस्त पर्दा होता था, लेकिन हमारे खानदान वालों ने हमेशा इल्म की रोशनी दिखाई। हमारे छोटे दादा ने गांधी फैज़याम कॉलेज बनवाया, जिसमें हजारों लड़के और लड़कियां जो थे वो तालीम से फैज़याब हुए। उसमें कोई फर्क नहीं हुआ, उसमें कोई एजुकेशन थी। शुरू में घर में उस्तानियां आती थी। हम जब अलीगढ़ में थे तब हमने सोचा कि हम मेडिसिन में जाएंगे, लेकिन उन दिनों हमारी जो वालदा थी उन्होंने कहा कि नहीं, जो डॉक्टर औरतें होती हैं वो सब जगह जाती हैं और ये अच्छी बात नहीं है। तो हमने फिर इरादा छोड़ दिया और हम साइंस की दुनिया में चले गए, जबकि हमें उर्दू लिटरेचर से भी बहुत लगाव है और हमारे पसंदीदा शायर जो थे वो फैज़ थे। फैज़ ने तो औरत के लिए बहुत बड़ी बड़ी बातें कही हैं। उन्होंने एक दफ़ा ये भी कहा है कि बोल के लब आज़ाद है तेरे, तेरा सुतमा जिस्म अब तक तेरा है। और हमारा जो डॉक्टर बनने का ख्वाब था वो हमारी बेटी ने पूरा किया। तो हम जब एमएससी कर करके आए, हमारी इस बीच में शादी हो गई और कुछ ऐसी वजूहात हुई कि वो शादी ज़्यादा चल नहीं सकी। हमारी छोटी सी एक बेटी थी, तो हमने कहा इसके इसका जो मुस्तकबिल है वो रोशन होना चाहिए और हमें आगे बढ़ना चाहिए, हमें काम करना चाहिए। तो एमएससी करने के बाद हम एमएससी तक अपने फादर के साथ रहे। और एक शेर है कि गुजरे हैं कई बार इसी दश्त चमन से, हम लोग ज़माने की हवा खाए हुए हैं। तो जहाँ जहाँ हमारे फादर पोस्टेड रहे वहाँ वहाँ हम पढ़ते रहे। कहीं से हमने इंटरमीडिएट किया, कहीं से बीएससी किया, अलीगढ़ से एमएससी किया। फिर हम Lucknow आए तो हम करामत हुसैन मुस्लिम गर्ल्स कॉलेज में पढ़ाने लगे। उस ज़माने में हम केमिस्ट्री पढ़ाते थे और वहाँ की जो प्रिंसिपल थी उनको केमिस्ट्री के लिए कोई टीचर नहीं मिल रहा था, तो हमने कहा हम पढ़ा देंगे। तो जब हम पढ़ाने के लिए पहली बार गए तो हमें अब तक याद है कि हम लोग जब शाहजहाँपुर में हम लोगों के यहाँ जनाना मर्दाना अलग था, तो ड्योढ़ी में एक मुंशी आए, उन्होंने ये कहा कि बीवी मेरे मुंह में खाक सुना है नौकरी करने जा रही हैं। तो हमने कहा मुंशी जी आपके मुंह में घी शक्कर, हम नौकरी करने जा रहे हैं। तो खैर हम आ गए और हम पढ़ाने लगे। फिर उसके बाद हमने सोचा कुछ और आगे बढ़ना चाहिए, तो हम Lucknow यूनिवर्सिटी गए और हमने बायोकेमिस्ट्री डिपार्टमेंट में पीएचडी के लिए काम करना शुरू कर दिया। उन्हीं दिनों सीएसआईआर की एक बड़ी मशहूर लैब Lucknow में है, इंडस्ट्रियल टॉक्सिकोलॉजी रिसर्च सेंटर।
तो वहाँ साइंटिस्ट की पोस्ट निकली और हमें बहुत अच्छा लगा कि हमारा वहाँ अपॉइंटमेंट हो गया। जो इंस्टीट्यूट के डायरेक्टर थे, फाउंडर डायरेक्टर डॉक्टर जैदी, उनका बहुत काम asbestos पे था। तो फिर हमने पीएचडी का काम asbestos पे शुरू कर दिया और पीएचडी के बाद हम वहाँ जो टॉक्सिकोलॉजी डिवीजन है उसके इंचार्ज हो गए। हमारे साथ बहुत से लोग काम करने लगे। तो asbestos की फील्ड में हमने बहुत जगह जाके सर्वे किया जहाँ जहाँ asbestos यूज होता था। तो हमने देखा कि औरतें बहुत सब कहते थे कि इनको ट्यूबरक्लोसिस है, लेकिन ट्यूबरक्लोसिस नहीं होता था, वो asbestos होता था। और आमतौर से ये बीमारी जो है वो पंद्रह से बीस साल में होती है, मगर उनको पाँच से सात साल में हो जाती थी। क्योंकि वो औरतें जो थीं वो asbestos से एक्सपोज होने के साथ साथ वो अपने घरों में जो ईंधन इस्तेमाल करती थी वो उनकी सेहत के लिए बड़ा नुकसानदेह होता था। कुछ तो ये जो cow dung cake से इनसे खाना पकाती थी, कुछ अनप्रोसेस कुकिंग फ्यूल से पकाती थी, उससे उनकी आंखों में कमजोरी होती थी, उनके कम वेट के बच्चे होते थे और उनको बड़ी तकलीफें होती थी। तो हम आज के दिन भी उन औरतों के लिए काम कर रहे हैं। हमको बहुत तकलीफ होती थी। हमारे साथ तकरीबन 40-45 बच्चों ने पीएचडी किया है। वो इस बार दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में फैले हुए हैं। हमारे साथ बहुत सी लड़कियां भी थीं। जब हम पीएचडी के लिए किसी कैंडिडेट का इंटरव्यू लेते थे तो I always try कि कोई लड़की को पहले ले लें। अगर दोनों एक से हुए तो हम हमेशा लड़की ले लेते थे। तो हमें अच्छा लगता था कि लड़कियां आगे बढ़ रही हैं। और हमारी बहुत सी पीएचडी स्टूडेंट्स जो हैं वो इस वक्त पूरी दुनिया में फैली हुई हैं और बड़ा अच्छा काम कर रही हैं।
जी, ये तो आपने बहुत अच्छा बताया कि आपने asbestos फील्ड में जो कि आज भी चल ही रहा है और cow dung से अमूमन गाँव में काम हो रहा है, पर यह है कि एक awareness तो आपने उस ज़माने में एक तरीके से क्रिएट कर ही दी और प्लस pollution को कंट्रोल करने के लिए भी अब ये सब इन सब बातों पे जोर दिया जाएगा ही। चलिए, एक और आपका बड़ा अच्छा इंटरेस्टिंग पहलू ये है कि आपने टर्न ऑफ सेंचुरी में, मतलब इक्कीसवीं सदी में जब हम पहुंच गए तो आपने एक बड़ी भारी कॉन्फ्रेंस करी थी साइंटिस्ट लोगों की Lucknow में, जो कि शायद Lucknow में साइंटिस्ट लोगों की इतनी बड़ी कॉन्फ्रेंस।
नहीं, मैं आपको बताऊं, मेरे मेरे दिल के करीब दो सब्जेक्ट्स बहुत जुड़े हुए हैं।
जी।
एक तो ऑक्यूपेशनल लंग डिजीजेस जो इंडोर एयर pollution से होती हैं, आउटडोर एयर pollution से होती हैं, asbestos के एक्सपोजर से होती हैं, और दूसरा वीमेन एंड एनवायरनमेंट, क्योंकि औरत जो है वो घर के अंदर एक्सपोज होती है, कारखानों में एक्सपोज होती है, और उसके अलावा बाहर की दुनिया से भी एक्सपोज होती है और उसका जो सिस्टम है वो आदमी के सिस्टम से फ़र्क होता है।
हम्म।
जैसे पेस्टिसाइड है, पेस्टिसाइड्स का जो इम्पैक्ट है वो औरत पे डिफरेंट होता है, मर्द पे डिफरेंट होता है। अगर आप ब्रेस्ट कैंसर आजकल बहुत बढ़ रहा है औरतों में, तो उनका जो जो ब्रेस्ट है उनको हम लोगों ने एनालाइज किया तो पता लगा उसमें पेस्टिसाइड्स मिले। तो हमने 2000 में एक बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस की थी जिसमें 27 कंट्रीज के लोग आए थे और वो कॉन्फ्रेंस थी environmental and occupational lung diseases.
हम्म।
उसमें हमने इस बात पे एम्फेसाइज किया था और ख़ासतौर से जो गवर्नमेंट के वो लोग जो हैं वो प्लान्स जो बनाते हैं कि किसी तरह आदमी लोग तो आदमी लोग, औरतों को जो ये परेशानियाँ हो रही हैं उनसे बचाया जाए। हमने इस बात पे बहुत कोशिश की थी और सारे इंटरनेशनल लोगों ने भी की थी। हमारा इस पे बहुत काम क्लॉड स्मिथ एक Nobel Laureate है, बर्कले यूनिवर्सिटी के, अभी कुछ दिन हुए उनकी डेथ हुई है, उनके साथ है।
हम्म।
उन्होंने इन दुखियारी औरतों के हमारे साथ मिलकर बड़े आँसू पोंछे हैं। हमने उनके लिए बहुत किया है जितना हम लोग कर सकते थे।
अच्छा।
लेकिन हम और भी कारखानों में गए, जैसे हम आपको बताएँ काजू इंडस्ट्री में हम गए, वहाँ जब काजू को साफ करते हैं, उनका छिलका हटाते हैं तो उससे सफ़ेद लिक्विड निकलती है और वो लिक्विड जब उन औरतों के हाथों पे लगती थी तो लगता है उनको ल्यूकोडर्मा जैसी बीमारी हो गई है।
हम्म।
तो सोशल प्रॉब्लम्स होती थी, उनकी शादी नहीं होती थी। हम शिव काशी इंडस्ट्री में गए हैं जहाँ मैच बॉक्सेस बनते हैं, आतिशबाजी की चीजें बनती हैं। हम देखते तो हैं कितनी खूबसूरत आतिशबाजी छूटती है, वहाँ आठ से अस्सी साल तक की उम्र की औरतें काम करती हैं। उन्होंने अपनी पीठ हमको खोल के दिखाई थी, वो बिल्कुल थी। कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में आप जाइए, उनके अबॉर्शंस हो जाते हैं, उनके बच्चे छोटे छोटे पैदा होते हैं, उनको बड़ी मुसीबतों का सामना करना पड़ता है। तो आप सिल्क इंडस्ट्री में जाइए, जब वो ककून से तार निकालती हैं तो उनको अपनी रानों पर रगड़ती हैं, उनकी रानें जो है वो हाथी की रानों की तरह हो जाती हैं। आप देखिए वो खूबसूरत साड़ियां आपको पहनाती हैं। ये वो औरतें हैं जिनके लिए हम कहते हैं हमने हर दौर में मेहनत के सितम झेले हैं, हमने हर दौर के चेहरे को जिया बख्शी है। तो इंडस्ट्री की हालत आज के दिन भी इन वर्कर्स के लिए अच्छी नहीं हुई। और जहां तक asbestos की मैंने बात की है, इंडिया, चाइना, बांग्लादेश, पाकिस्तान सब जगह यूज हो रहा है, जबकि और कंट्रीज ने इसको बैन कर दिया है। एक और टेक्नोलॉजी नई जो है जिस पे हमने बहुत काम किया है, हम यूरोपियन यूनियन के एक्सटर्नल एडवाइजर भी हैं जिसमें ग्यारह यूरोपियन कंट्रीज काम कर रही हैं, नैनो टेक्नोलॉजी।
नैनो टेक्नोलॉजी जो है वो वंडर्स टेक्नोलॉजी है। ये मेडिसिन में, कम्युनिकेशन में, हर चीज़ में यूज़ होती है। उसके बनाए हुए कपड़े जो हैं उनकी कभी एजिंग नहीं होती है, उसके बनाए हुए शीशे जो हैं उन पे कभी धूल नहीं आएगी, उनके पेंट्स, उनके टायर्स। लेकिन कुछ नैनो पार्टिकल्स जो हैं जैसे कार्बन नैनो ट्यूब्स हैं, वो इतने टॉक्सिक हैं जैसे एस्बेस्टस है। तो हम लोगों की यूरोपियन कंट्रीज से जो ग्यारह कंट्रीज जिसमें मिलियंस डॉलर्स के प्रोजेक्ट्स हैं उसमें शामिल हैं, उनकी कोशिश यह है कि सेफ्टी पे काम किया जाए, वो नैनो पार्टिकल्स जो सेफ हैं उनको इस्तेमाल किया जाए। होता क्या है, टेक्नोलॉजी पहले आ जाती है, टॉक्सिकोलॉजी बाद में आती है, ऐसा नहीं होना चाहिए।
हम्म।
हमने अभी हाल में एक और भी कॉन्फ्रेंस की थी वीमेन एंड एनवायरनमेंट, उसमें भी बाहर के बहुत लोग आए थे और हमने ये कोशिश की थी, उसमें हमने ये अनाउंस किया था कि हम एक सेंटर बनाएँगे वीमेन एंड एनवायरनमेंट पे और हम एजुकेट करेंगे औरतों को कि किस तरह से वो अपनी हिफाजत कर सकती हैं और एम्फेसाइज करेंगे गवर्नमेंट को कि वो ऐसे पॉलिसीज बनाएँ जिसमें औरतें जो है वो बहुत एक्सपोज ना हो।
हम्म। पॉलिसीज इम्प्लीमेंटेशंस करें। हम्म।
लेकिन ये कोरोना के चक्कर में इधर दो साल हुए रह गया है, लेकिन वो हम बनाएँगे। तो हमें उम्मीद तो है कि हमारे साथ सोशल वर्कर्स मिले, हम साइंस और टेक्नोलॉजी के ज़रिए इन औरतों के सुधार के लिए काम करें और खुदा करे हमें इस काम में कामयाबी मिले। मैं तेईस साल से जर्मनी जा रही हूँ और मैं उनके यहाँ विजिटिंग प्रोफेसर हूँ और मुझे बहुत अच्छा लगा। I am the only Indian जिसको उन्होंने ऑनरेरी डॉक्टरेट दी और हमने ये ऑनरेरी डॉक्टरेट की डिग्री जो थी ये हमने शेयर की है Nobel Laureates के साथ, जैसे आइंस्टाइन थे, मैक्स प्लैंक थे, तो हमको बहुत अच्छा लगा।
हम्म।
कभी कभी हमें लगता है जर्मनी हमारा सेकंड होम है। जर्मनी में तालीम का बहुत रिवाज है और वहाँ औरत और मर्द में हमने यूरोप में फ़र्क वहाँ नहीं देखा है। उसके अलावा मैं ड्रेक्सल यूनिवर्सिटी में एडजंक्ट प्रोफेसर हूँ, लुधियाना यूनिवर्सिटी में मैं रिसर्च प्रोफेसर हूँ और कोलंबिया यूनिवर्सिटी में मैं 2000 से लेक्चर्स देती हूँ और उनके साथ हमने कोलैबोरेशन भी किया है। हुआ ये कि जब हम सी एस I R से 2003 में रिटायर हुए तो हमने सोचा कि अभी भी कुछ करना चाहिए, तो हमने अमेठी यूनिवर्सिटी ज्वाइन कर ली। हम उनसे पैसे नहीं लेते हैं, क्योंकि इल्म जब आप देने पे आ जाएँ तो फिर उसमें बिजनेस नहीं होना चाहिए। तो हमें अच्छा लगता है, वो लोग हमारी बड़ी इज्जत करते हैं, हम उनके यहाँ डीन भी हैं और डिस्टिंग्विश्ड प्रोफेसर भी हैं।
हम्म।
तो हमने उनकी यूनिवर्सिटी के बहुत से इंटरनेशनल कोलैबोरेशंस करा दिए हैं। उन लोगों के साथ मिलकर के हमारा काम, हमारे स्टूडेंट्स का काम चल रहा है कि हम औरत के लिए, एनवायरनमेंट के लिए काम करें। और हमें उम्मीद है कि ये कोरोना का जब खौफ हट जाएगा तो हम ज़रूर उसके लिए और आगे बढ़ेंगे और हम औरतों के लिए जितना हो सकता है उतना काम करेंगे। और हमें यकीन है कि हम लोगों की पॉलिसीज़, गवर्नमेंट ऐसी पॉलिसीज़ बनाएगी जिससे औरत की सेहत पे असर ना पड़े, औरत आगे बढ़े। मुझे बहुत अच्छा लगता है, कभी कभी मैं अपनी बेटी की भी बात करती हूँ, मैं डॉक्टर नहीं बन सकती, वो डॉक्टर बन गई। एक बात मैं आपसे कहूँगी, जो औरत का बेसिक रोल है वो नहीं हटना चाहिए। जैसे कोरोना का ज़माना था तो इतने मरीज हॉस्पिटल में हुआ करते थे और इन दिनों जो उनके यहाँ काम करने की लोग आते थे वो डर के मारे नहीं आते थे कि आप हॉस्पिटल जा रही हैं, आप एक्सपोज्ड हैं। तो वो अपने बच्चों को देखती थी, घर की सफाई करती थी, सारा घर का काम करती थी और पेशेंट्स को भी देखती थी। तो औरत को अपनी ये बेसिक चीज मल्टीटास्क नहीं भूलना चाहिए।
She can multitask.
और वो औरतें जिन कंट्रीज में औरतें हेड थी उन्होंने कोरोना को बेटर डील किया यहाँ बनस्बत मर्दों के। आप देख लीजिए, न्यूजीलैंड की बात आप ले लीजिए, आप जर्मनी की ले लीजिए, ऐसी बहुत सी कंट्रीज हैं, फिनलैंड की ले लीजिए, जहाँ औरत इंचार्ज थी। She tackle the situation better than other people. तो मुझे यकीन है कि औरत is a better messenger, she can do, she has more patience, she can do things in a better way. और हर लड़की को जिस भी फील्ड में हो उसमें आगे बढ़ना चाहिए। मैं आखिर में ये कहूँगी कि इस बार शायद मुझे सीएमएस कम्युनिटी के जो श्रोताएं हैं, जो लिसनर्स हैं, वो सुन रहे होंगे, तो मेरी आपसे मैसेज है, मेरा ज़िंदगी का तजुर्बा है, मेरा आप लोगों को पैगाम है कि हर लड़की, हर औरत को आगे बढ़ना चाहिए, लेकिन अपनी जो बेसिक उसके उसूल हैं उनको कभी नहीं छोड़ना चाहिए। अपने उसूलों के साथ, अपने बच्चों की देखभाल करते हुए, अपने घर को आगे चलाते हुए अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ना चाहिए। औरत जो कर सकती है, क्योंकि औरत कहीं बेहतर पैगाम्बर है एक आदमी से। ये बात, ये भी बात मुझे आज के दिन याद है, इंदिरा गांधी ने एक वीमेन एंड एनवायरनमेंट 1981 में कॉन्फ्रेंस हुई थी, तो उन्होंने कहा था लैब में औरत और मर्द में कोई फर्क नहीं है, लेकिन औरत बेटर पैगाम्बर है than a man. She can give a better message. तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी कि आप आगे बढ़ें, कंट्री को आगे बढ़ाएं, अपने बच्चों को आगे बढ़ाएं, क्योंकि जब तक आप अपने बच्चों को अच्छी एजुकेशन नहीं देंगी वो आगे नहीं बढ़ सकते हैं। तो इस टाइम सबसे बड़ी समस्या हमारे पास इन्वायरमेंट की है। हमें कोशिश करना चाहिए कि हम कैसे अपने इन्वायरमेंट को संवार सकते हैं। देखिए सुनामीज आ रही हैं, कितनी परेशानियां हमको झेलना पड़ रही हैं।
तो इन सब में अगर हम आगे बढ़े तो हम इस चीज़ों को मिलकर सॉल्व कर सकते हैं।
बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके Dr.Qamar Rehman, और आपका ये पैगाम बिल्कुल ज़रूरी है कि women can do a lot. So CMS community radio के श्रोताओं, आप सबों से ये गुजारिश है कि अपनी ज़िंदगियों को पढ़ लिख कर मुकम्मल बनाइए, आगे बढ़िए, आप कर सकती हैं और आपको साथ देने के लिए बहुत लोग भी हैं।
जी हाँ, Dr.Qamar Rehman की बातों को सुनकर हम बस इतना ही कहना चाहेंगे कि मुस्कुराकर दर्द भुलाकर रिश्तों में बंद थी दुनिया सारी, मुस्कुराकर दर्द भुलाकर रिश्तों में बंद थी दुनिया सारी, हर पथ को रोशन करने वाली वो शक्ति है एक नारी, हर पथ को रोशन करने वाली वो शक्ति है एक नारी।
जो जिद पे आ जाए तो समय को बदल देती वही शक्ति है नारी।
Dr.Qamar Rehman जी से मिलकर आपको कैसा लगा हमें आप जरूर बताइएगा। हमारा फोन नंबर है zero five two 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 six three seven zero seven eight और हाँ, एक और नंबर है zero five two two four double one double three five one. तो आप इस कार्यक्रम के संबंध में अपनी राय हम तक जरूर पहुंचाइएगा। इजाजत दीजिए अपनी दोस्त सोमा को, और हाँ, सुनते रहिए 90.4 CMS FM। नमस्कार।
तू ही है माँ, तू प्रियतमा, तू ही है बेटी हमारी, कई रूप है तेरे नारी।